Shambu border पर चल रहे किसान आंदोलन पर कोर्ट का बड़ा फैसला। आप देख रहे हैं JK News Today और मैं हूं आपके साथ सिमी बडियाल। 13 फरवरी 2024 से Shambu border पर किसान आंदोलन चल रहा है। उनकी मांग है कि उन्हें उनकी फसलों की पैदावार की सही दाम दिए जाएं, यानी कि एमएसपी सही हो। इसलिए वह दिल्ली कूच कर रहे थे, लेकिन Shambu border अंबाला के पास हरियाणा में कंक्रीट की दीवारें बनाकर बैरिकेडिंग कर दी गई थी। इस कारण किसान आगे नहीं बढ़ सके। तब से ही किसान वहीं पर धरने पर बैठे हैं। एक खबर सामने आ रही है कि किसान आंदोलन के चलते आज पंजाब हरियाणा High Court ने एक बड़ा आदेश जारी किया है। High Court ने हरियाणा सरकार को आदेश दिया है कि Shambu border पर की गई बैरिकेडिंग को एक हफ्ते में हटाया जाए। इस दौरान कानून व्यवस्था बनाए रखने की जिम्मेदारी हरियाणा और पंजाब दोनों सरकारों की होगी। High Court ने किसानों को कानून व्यवस्था बनाए रखने की नसीहत भी दी है। कोर्ट ने कहा है कि अब Shambu border पर महज 500 प्रदर्शनकारी हैं, इसलिए अब ये हाईवे खोला जा सकता है। ये हाईवे पिछले पांच महीनों से बंद है, इसे अब और बंद नहीं रखा जा सकता। इससे लोगों को परेशानी आ रही है। जो लोग हाईवे पर ट्रैवल कर रहे हैं उन्हें लंबे रास्ते चलना पड़ रहा है। वहीं High Court के आदेश के बाद बताया जाता है कि किसानों ने राहत की सांस ली। High Court में एक एडवोकेट ने Shambu border खुलवाने के लिए High Court में जनहित याचिका दायर की थी। उन्होंने बताया कि पांच महीने से नेशनल हाईवे 44 बंद है। इससे अंबाला के दुकानदार, व्यापारी, छोटे बड़े रेडी फड़ी वाले भुखमरी की कगार पर आ गए हैं। याचिका में मांग की गई थी कि Shambu border को तुरंत खोलने के आदेश दिए जाएं। 13 फरवरी 2024 को किसान आंदोलन के कारण शंभू टोल प्लाजा को भी बंद किया गया था। तब से अभी तक अंबाला लुधियाना राजमार्ग बंद पड़ा है। इस आंदोलन ने काफी समय तक रेलवे यातायात को भी प्रभावित किया था। इसी मसले को लेकर पंजाब हरियाणा High Court ने फैसला लिया है कि Shambu border पर की गई बैरिकेडिंग को एक हफ्ते में खुलवाया जाए। तो ऐसी तमाम खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए JK News Today. कैमरामैन सोमदत्त के साथ मैं सिमी बडियाल।